दोस्तों, आप सभी से नमस्कार। मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह, आप देख रहे हैं FaridabadNews। आप जुड़ जाइए, थोड़ा सा अपडेट देंगे। आज फरीदाबाद में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का Janta Darbar लगा था। उसमें जो मुख्य अपडेट मिली है, जो सबसे सुबह वाली अपडेट थी, आपने सुना होगा, ग्रीनफील्ड कॉलोनी को एमसीएफ के हवाले कर दिया था कि अब वहाँ पर एमसीएफ कॉलोनी को टेक ओवर करेगा और वहाँ पर डेवलपमेंट वर्क एमसीएफ कराएगा। तो ये सुबह की अपडेट थी। उसके बाद जो Janta Darbar में कुछ कार्रवाई की गई है मुख्यमंत्री के द्वारा, वो बताएंगे, तीन चार चीज़ें बताएंगे। बाकी तो शिकायतें बहुत ज़्यादा हैं, इतनी शिकायतें हैं कि सीएम साहब यहाँ पर एक महीना लगातार सुबह नौ बजे से शाम साढ़े पाँच बजे तक बैठें, एक महीना बैठें लगातार, तब भी शिकायतें कम नहीं होंगी और फरीदाबाद के अधिकतर अफसरों को सस्पेंड करना पड़ेगा। इतनी शिकायतें हैं फरीदाबाद की पब्लिक की। कल से ही हमारे पास फ़ोन आ रहा था कि हम सीएम से कैसे मिले, कैसे मिले। हर कोई मिलना चाहता था अपनी शिकायत लेकर, लेकिन ते-, तेरह अक्टूबर को लास्ट डेट थी जो शिकायतों की लिस्टिंग करानी थी सेक्टर बारह सीटीएम ऑफिस में। कुछ लोगों को पता नहीं था, वो सोच रहे थे सीएम साहब से वैसे ही मिल लेंगे, लेकिन ये ऐसा, ऐसी फैसिलिटी नहीं थी। तो मैं कुछ अपडेट बताऊंगा आप लोगों को। अ, गढ़वाल सभा का मामला जब उठा और सीएम साहब ने जो मसला था उसका समाधान किया, उन्होंने सभा का ऑडिट करवाने का आदेश दिया और जो भी फंड का गबन हुआ है उसके खिलाफ भी कार्रवाई करने के आदेश दिए। और इसके लिए डीसी साहब ने तीन सदस्यीय कमेटी बनाने का एक ऑर्डर दिया है। ये गढ़वाल सभा का मुद्दा है। इसके बाद आया ये म-, मैटर आया था कि जो राशन घोटाला होता है, जो बीपीएल कार्ड फर्जी बनाए जाते हैं और बहुत सारे, अ, लोगों का राशन कार्ड भी काट दिया जाता है, कोई शिकायत करता है तो बहुत परेशान करते हैं डिपो वाले। और इसमें जो इंस्पेक्टर होते हैं, फूड इंस्पेक्टर, उनकी भी भागीदारी होती है। जो भ्रष्ट राशन डिपो होल्डर होते हैं, जब कोई उनकी शिकायत करता है इंस्पेक्टर से या आगे शिकायत करता है, तो चोर राशन डिपो वाले इंस्पेक्टर से बोलकर जो फरियादी होता है उसका राशन कार्ड ही कैंसिल करवा देते हैं कि ना रहेगा बांस और ना ही बजेगी बांसुरी। तो दोस्तों, आज सोतई गांव के धीरज पाल ने एक शिकायत की थी कि बीपीएल और ओपीएच कार्ड को कैंसिल किया जाए जो फर्जी बनाए गए हैं, और इसके लिए जो डीएफएससी के इंस्पेक्टर हैं सत्यनारायण, उन्होंने शिकायतकर्ता से शिकायत वापस लेने का दबाव बनाया था, लेकिन जब धीरज पाल ने इसकी जानकारी सीएम साहब को दी तो सीएम साहब ने फूड इंस्पेक्टर सत्यनारायण को तुरंत ही सस्पेंड कर दिया। तो एक बड़ी अपडेट थी, ये बड़ी कार्रवाई थी। इसके बाद आया मसला मिर्ज़ापुर गांव के त्रिलोक चंद का। उन्होंने मुख्यमंत्री साहब से शिकायत की थी कि उनकी, उनका जो बिजली कनेक्शन है वो बार बार बिजली विभाग द्वारा काटा जा रहा है। इसके बाद बिजली विभाग वालों ने सीएम साहब से बताया कि इनका, इन पर बत्तीस हज़ार रुपये का जुर्माना लगा है। इसके बाद मुख्यमंत्री ने बत्तीस हज़ार रुपये का जो जुर्माना लगाया गया था उसको मुख्यमंत्री राहत कोष से देने का ऐलान किया और इस समस्या का भी समाधान उन्होंने कर दिया। इसके बाद एक मसला आया एडल डिवाइन कोर्ट सोसाइटी का, जो सेक्टर छिहत्तर में है, जिसके रेजिडेंस प्रोटेस्ट भी करते रहते हैं, धरना भी देते रहते हैं। अभिषेक ने बताया कि उनकी सोसाइटी में सौ से ज़्यादा परिवार रहते हैं। उन परिवारों को बिजली विभाग कमर्शियल रेट से बिजली दे रहा है, अन्याय हो रहा है। इसके बाद मुख्यमंत्री ने ऑर्डर दिया कि जो भी निवासी हैं उनको जो बिजली दी जाएगी वो रेजिडेंस रेट पर दी जाएगी, कमर्शियल रेट पर नहीं दी जाएगी। तो ये एक बड़ी अपडेट है, ये एक राहत है एडल डिवाइन कोर्ट सोसाइटी के लोगों की। इसी प्रकार कुछ लोगों ने पेंशन की शिकायत की, उनको पेंशन नहीं मिल रही है, तो एक दो तीन लोगों को सीएम साहब ने वहीं पर पेंशन दे दी। इससे पहले रोहतक में उन्होंने एक बुजुर्ग को पेंशन दी थी। तो ऐसे पाँच सात बड़े मुद्दे थे जिनका समाधान किया गया, लेकिन जो हमें सूचना मिली कि कई सारे लोगों को शिकायत रखने का मौका ही नहीं दिया गया। तो ऐसी अपडेट अभी आएगी। अभी कई लोगों से हमने बोला है, भाई आप हमारे ऑफिस आइए, बताइए आपको क्यों मौका नहीं मिला, आपको ज़रूर कोई ना कोई टोकन नंबर मिला होगा, कोई पेपर मिला होगा। अगर आपको शिकायत रखने का मौका नहीं मिला तो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, बहुत शर्मनाक बात है, क्योंकि सीएम साहब से फरीदाबाद की जनता को बहुत उम्मीदें थी कि वो यहाँ पर कोई ना कोई बड़ा एक्शन लेंगे। जो भ्रष्टाचार हो रहा है, जो तानाशाही हो रही है, उसके खिलाफ वो कार्रवाई करेंगे और फरीदाबाद में थोड़ा सा माहौल बदलेगा। अब देखते हैं, देखिए सीएम साहब हैं, अगर वो जनता के हित में काम करेंगे तो यहाँ का माहौल थोड़ा सा बदलेगा, लेकिन अगर लोगों को शिकायत रखने का मौका ही नहीं मिलेगा तो जो पॉजिटिव एटमॉस्फेयर बनाना चाहते हैं सीएम साहब, वो नहीं बनेगा। बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। कुछ मैंने अपडेट दिया जो हमारे पास आया है। बाकी वहाँ पर बहुत सारी शिकायतें थी, करीब 300-400 शिकायतें थी। अब पता नहीं सीएम साहब ने कितनी शिकायतों का समाधान किया, कितने लोगों की समस्याएं सुनी, ये तो अभी जब लिस्ट आएगी तब पता चलेगा। हालांकि कुछ लोगों ने हमें बताया कि उन्हें एक कमरे में बंद कर दिया गया और उन्हें जब सीएम साहब चले गए तब खोला गया और बोला कि जाओ भाई। अभी देखते हैं, कुछ लोग हमसे मिलेंगे, संपर्क करेंगे और अपनी बात बताएंगे, तब हम जो है अपने चैनल के ज़रिए वो अपडेट आपको देंगे। फिलहाल के लिए आप लोग वीडियो शेयर करें। FaridabadNews से धर्मेंद्र प्रताप सिंह, नमस्कार।